क्लास दस, चाप्टर तीन, तु स्टोरीज अबाउट फ्लाइन, इसमें दो कहानी और दो कविताएं हैं, एक इस फिर्स्ट फ्लाइट, उनकी पहली उडान, दो दे ब्लाक एरोप्लेन, काला हवाई जहाज, थ्री, हाउ तो तेल वाइल्ड आनिमल्स पोल्म, जंगली जानव को कैसे बताएं कविता, चार, दबॉल पोल्म, गेंद कविता, एक, इस फिर्स्ट फ्लाइट, उनकी पहली उडान, दे यंग सीगल वस अलोन ऑन इस लेज, युवा सीगल अपनी कगार पर अकेला था, his two brothers and his sister had already flown away the day before, उसके दो भाई और उसकी बहन एक दिन पहले ही उड गये थे, he had been afraid to fly with them, वहा उनके साथ उडने से डरता था, somehow when he had taken a little run forward to the brink of the ledge and attempted to flap his wings he became afraid, किसी तरह जब वह कगार के किनारे तक थोड़ा आगे बढ़ा और अपने पंग फरफ़डाने की कोशिश की तो वहा डर गया, The great expanse of sea stretched down beneath, and it was such a long way down, miles down. Samudra का विशाल विस्तार नीचे तक फैला हुआ था, और यह मीलो नीचे इतना लंबा रास्ता था. He felt certain that his wings would never support him. उसे यकीन था कि उसके पंग कभी उसका साथ नहीं देंगे. So he bent his head and ran away back to the little hole under the ledge where he slept at night. इसलिए उसने अपना सिर जुकाया और वापस कगार के नीचे उस छोटे से छेद की ओर भाग गया जहां वहार रात को सोया करता था. Even when each of his brothers and his little sister, यहां तक की जब उसका प्रतेक भाई और उसकी छोटी बहन, whose wings were far shorter than his own, जिनके पंक उसके पंक से बहुत छोटे थे, ran to the brink, flapped their wings, and flew away. कगार पर भागे, अपने पंक फडफराए और उडगे. He failed to master up courage to take that plunge which appeared to him so desperate. तब भी वह उस चलांग लगाने का साहस जुटाने में अस्फल रहा जो उसे बहुत हताशापूर लग रही थी. His father and mother had come around calling to him shrilly. उसके पिता और मा उसे जोर-जोर से बुलाने लगे थे, upbraiding him, threatening to let him starve on his ledge unless he flew away. उसे डाट रहे थे और धंकी दे रहे थे कि अगर वह उड नहीं गया तो उसे अपनी कगार पर भूखा मरने दिया जाएगा. But for the life of him he could not move. लेकिन अपने जीवन के लिए वह हिल नहीं सका. That was 24 hours ago. Since then nobody had come near him. वह 24 गंते पहले की बात है. तब से कोई भी उसके पास नहीं आया. The day before, all day long, he had watched his parents flying about with his brothers and sister. एक दिन पहले, पूरे दिन, उसने अपने माता-पिता को अपने भाईयों और बहन के साथ उरते हुए देखा था. Perfecting them in the art of light. उन्हें उडान की कला में निपुन करते हुए. Teaching them how to skim the waves and how to dive for fish. उन्हें लहरों पर कैसे तैरना और मचली के लिए गोता लगाना सिखाया था. He had, in fact, seen his older brother catch his first herring and devour it, standing on a rock. वास्तव में उसने अपने बड़े भाई को चट्टान पर खड़े होकर पहली herring पकड़ते और खाते हुए देखा था. While his parents circled around raising a proud cackle. जबकि उसके माता-पिता गर्व से चलाते हुए उसके चारों और चक्कर लगा रहे थे. And all the morning the whole family had walked about on the big plateau midway down the opposite cliff taunting him with his cowardice. और पूरी सुभ़ पूरा परिवार उसकी कायरता का मजाक उड़ाते हुए सामने की चट्टान के बीचों बीच बड़े पठार पर घूमता रहा. The sun was now ascending the sky. सूर्य अब आकाश में चड़ रहा था. Blazing on his ledge that faced the south. दक्षण की और मुख किये हुए अपने कगार पर चमक रहा था. He felt the heat because he had not eaten since the previous nightfall. उसे गर्मी महसूस हुई क्योंकि उसने पिछली रात से खाना नहीं खाया था. He stepped slowly out to the brink of the ledge. वह धीरे धीरे कगार के किनारे से बाहर निकला. And standing on one leg with the other leg hidden under his wing. और एक पैर पर खड़ा हो गया और दूसरे पैर को अपने पंग के नीचे छिपा लिया. He closed one eye, then the other, and pretended to be falling asleep. उसने एक आख बंद की, फिर दूसरी और सो जाने का नाटक किया. Still they took no notice of him. फिर भी उन्होंने उस पर कोई ध्यान नहीं दिया. He saw his two brothers and his sister lying on the plateau dosing with their heads sunk into their necks. उसने देखा कि उसके दो भाई और उसकी बहन पठार पर लेटे हुए हैं, और उनके सिर उनकी गर्दन में धंसे हुए हैं. His father was preening the feathers on his white back. उसके पिता उसकी सफेद पीट पर पंक लगा रही थे. Only his mother was looking at him. बस उसकी माही उसे देख रही थी. She was standing on a little high hump on the plateau. वह पठार पर एक छोटे से ऊचे कूबर पर खड़ी थी. Her white breast thrust forward. उसके सफेद स्तन आगे की ओर जुके हुए थे. Now and again, she tore at a piece of fish that lay at her feet. बार बार वह अपने पैरों के पास पड़ी मचली के एक तुकडे को फारती थी. And then scrapped each side of her beak on the rock. और फिर अपनी चोट के दोनों किनारों को चट्टान पर रगड़ती थी. The sight of the food maddened him. भोजन को देख कर वह पागल हो गया. How he loved to tear food that way, scrapping his beak now and again to wet it. उसे भोजन को इस तरह से फाड़ना, उसे मसलने के लिए बार बार अपनी चोच को कुरेदना कितना अच्छा लगता था. जीए, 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 he cried begging her to bring him some food. गा, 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 वहा रोते हुए उससे कुछ खाना लाने की विंती करने लगा. जीए, दब्लू कनला, she screamed back derisively. गौकोला, वहा उपास पूरवक चल्लाई. But he kept calling plaintively. लेकिन वहा उदास होकर पुकारता रहा. And after a minute or so he uttered a joyful scream. और एक दो मिनट के बाद उसने खुशी भरी चीख निकाली. His mother had picked up a piece of the fish and was flying across to him with it. उसकी मा ने मचली का एक टुकडा उठा लिया था और उसे लेकर उसकी ओर उड़ रही थी. He leaned out eagerly. वहा उच्चुकता से जुग गया. Tapping the rock with his feet. अपने पैरों से चट्टान को थप्त पाता हुआ. Trying to get nearer to her as she flew across. जैसे ही वहा उड़ती हुई उसके करीब जाने की कोशिश करने लगी. But when she was just opposite to him. लेकिन जब वहा उसके बिलकुल विप्रीद थी. She halted, her wings motionless. तो वहा रुक गई, उसके पंक गतिहीन थे. The piece of fish in her beak almost within reach of his beak. उसकी चोच में मचली का टुकडा लगभग उसकी चोच की पहुच के भीतर था. He waited a moment in surprise. वहा आश्चर्य में एक पल इंतजार करता रहा. Wondering why she did not come nearer. सोचता रहा कि वहा करीब क्यों नहीं आई. And then, maddened by hunger, he dived at the fish. और फिर, भूक से परेशान होकर, उसने मचली पर गोता लगाया. With a loud scream, he fell outwards and downwards into space. एक तेज चीक के साथ वहा बाहर और नीचे अंतरिक्ष में गिर गया. Then a monstrous terror seized him and his heart stood still. तब एक भयानक आतंक ने उसे पकड़ लिया और उसका हरिदय ठिठक गया. की कुढ़िया नथिंग. वह कुछ भी नहीं सुन सका. But it only lasted at minute. लेकिन यह केवल एक मिनट तक ही चला. The next moment he felt his wings spread outwards. अगले ही पल उसे महसूस हुआ कि उसके पंख बाहर की ओर फैले हुए है. The whine rushed against his dressed feathers, then under his stomach, and against his wings. हवा उसके स्तन के पंखो पर, फिर उसके पेट के नीचे, और उसके पंखो पर दोड़ी. He could feel the tips of his wings cutting through the air. वह अपने पंखो की नोको को हवा से काटता हुआ महसूस कर सकता था. He was not falling headlong now. अब वह सिर के बल नहीं गिर रहा था. He was soaring gradually downwards and outwards. वह धीरे धीरे नीचे और बाहर की ओर उड रहा था. He was no longer afraid. उसे अब कोई डर नहीं था. He just felt a bit dizzy. उसे बस थोड़ा चकर सा महसूस हुआ. Then he flapped his wings once and he soared upwards. फिर उसने एक बार अपने पंक फड़फराए और वहां ऊपर की ओर उड़ गया. जीए, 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 जीएडब्लू करनला, his mother swooped past him, her wings making a loud noise. गा, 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 गौकुला, उसकी मा जोर से शोर मचाते हुए उसके पास से जबती. He answered her with another scream. उसने उसे दूसरी चीक के साथ उत्तर दिया. Then his father flew over him screaming. तभी उसके पिता चलाते हुए उसके ऊपर से उर गय. He saw his two brothers and his sister flying around him coveting and banking and soaring and diving. उसने अपने दो भाईयों और अपनी बहन को अपने चारों और चक्कर लगाते, उचलते और गोता लगाते हुए उरते देखा. Then he completely forgot that he had not always been able to fly. फिर वहाँ पूरी तरह से भूल गया कि वहाँ हमेशा उढने में सक्षम नहीं था. And commended himself to dive and soar and curve, shrieking shrilly. और जोर-जोर से चलाते हुए खुद को गोता लगाने, उढने और मुढने के लिए प्रेरित करने लगा. He was near the sea now. वह अब समुद्र के पास था, flying straight over it. सीधे उसके ऊपर उड रहा था, facing straight out over the ocean. सीधे समुद्र की और मुह कर रहा था. He saw a vast green sea beneath him, with little ridges. उसने अपने नीचे एक विशाल हरा समुद्र देखा, जिसमें छोटी-छोटी पहाडिया थी. Moving over it and he turned his beak sideways and caught amusedly. उसके उपर से आगे बढ़ते हुए उसने अपनी चोच को बगल में घुमाया और मजे से कावकाव की. His parents and his brothers and sister had. उनके माता-पिता और उनके भाई-भन थे. Landed on this green flooring ahead of him. उसके आगे इस हरे फर्ष पर उत्रा. They were beckoning to him, calling shrillie. वे उसे इशारे से बुला रहे थे, जोर-जोर से पुकार रहे थे. He dropped his legs to stand on the green sea. उसने हरे समुद्र पर खड़े होने के लिए अपने पैर नीचे कर दिये. His legs sunk into it. उसके पैर उसमें धंस गये. He screamed with fright and attempted to rise again, flapping his wings. वहार दर के मारे चलाया और अपने पंक फर्फराते हुए फिर से उठने का प्रयास किया. But he was tired and weak with hunger. लेकिन वहाँ भूक से ठका हुआ और कमजोर था. And he could not rise, exhausted by the strange exercise. और अजीब व्यायाम से ठक कर उठ नहीं पा रहा था. His feet sunk into the green sea. उसके पैर हरे समुद्र में डूब गये. And then his belly touched it and he sunk no father. और फिर उसका पेट उससे चूगया और वहा और आगे नहीं डूबा. He was floating on it. वहा उस पर तैर रहा था. And around him his family was screaming. और उसके चारो और उसका परिवार चला रहा था. Praising him and their beaks were offering him scraps of dogfish. उसकी प्रशंसा कर रहा था और उनकी चोट उसे कुत्तिमचली के तुकडे दे रही थी. He had made his first flight. उन्होंने अपनी पहली उडान भरी थी. 2. The Black Aeroplane Kala Hawaii Jahaz The moon was coming up in the east, behind me. चांद मेरे पीछे पूर्व दिशा में आ रहा था. And stars were shining in the clear sky above me. और तारे मेरे उपर साफ आकाश में चमक रहे थे. There wasn't a cloud in the sky. आस्मान में बादल नहीं था. I was happy to be alone high up above the sleeping countryside. मैं सोई हुए ग्रामीर इलाके के ऊपर अकेले रहकर खुश था. I was flying my old Dakota aeroplane over France back to England. मैं अपना पुराना Dakota Hawaii Jahaz France के ऊपर से England वापस उडा रहा था. I was dreaming of my holiday and looking forward to being with my family. मैं अपनी छुटियों का सपना देख रहा था और अपने परिवार के साथ रहने का इंतजार कर रहा था. I looked at my watch, 1.30 in the morning. मैंने अपनी घड़ी की ओर देखा, सुबह के देड बज रहे थे. I should call Paris Control soon. मुझे जल्भी Paris Control को फोन करना चाहिए. I thought. मैंने सोचा. As I looked down past the nose of the aeroplane. जैसे ही मैंने हवाई जहाज की नाग से नीचे देखा. I saw the lights of a big city in front of me. मुझे अपने सामने एक बड़े शहर की रोशनी दिखाई दी. I switched on the radio and said, Paris Control, Dakota DS 088 here. मैंने रेडियो चालू किया और कहा, Paris Control, Dakota DS 088 here. Can you hear me? I'm on my way to England. Over. क्या आप मुझे सुन सकते हैं? मैं England जा रहा हूं. Over. The voice from the radio answered me immediately. DS 088, I can hear you. रेडियो से आवाज ने मुझे तुरंट उत्तर दिया. DS 088, मैं तुम्हे सुन सकता हूं. You ought to turn 12 degrees west now. DS 088. Over. तुम्हे अब बारा दिगरी पश्चिम की ओर मुढना चाहिए. DS 088. Over. I checked the map and the compass. मैंने मांचित्र और कम्पास की जाच की. Switched over to my second and last fuel tank. अपने दूसरे और आखरी इंधन tank पर switch किया. And turn the Dakota 12 degrees west towards England. और डकोटा को बारा दिगरी पश्चिम में इंग्लेंड की ओर मोर दिया. I'll be in time for breakfast, I thought. मैं नाश्टे के लिए समाय पर पहुँँ जाऊंगा, मैंने सोचा. A good big English breakfast. एक अच्छा बड़ा अंग्रेजी नाश्टा. Everything was going well, it was an easy flight. सब कुछ अच्छा चल रहा था. यहाँ एक आसान उडान थी. Paris was about 150 km behind me when I saw the clouds. जब मैंने बादल देखे तो पेरिस मुझसे लगभग 150 km पीछे था. Storm clouds. तूफानी बादल. They were huge. वे बहुत बड़े थे. They looked like black mountains standing in front of me across the sky. वे मेरे सामने आसमान में खडे काले पहाडों की तरह लग रहे थे. I knew I could not fly up and over them. मैं जानता था कि मैं उनके ऊपर या उनके ऊपर से उडान नहीं भर सकता. And I did not have enough fuel to fly around them to the north or south. और मेरे पास उनके चारों और उत्तर या दक्षन की और उडने के लिए परियाप्त इंधन नहीं था. I ought to go back to Paris, I thought. मुझे पेरिस वापस जाना चाहिए, मैंने सोचा. But I wanted to get home. लेकिन मैं घर जाना चाहता था. I wanted that breakfast. मुझे वहा नाशता चाहिए था. I will take the risk. मैं जोखिम लूँगा. I thought and flew that old Dakota straight into the storm. मैंने सोचा और उस पुराने Dakota को सीधे तूफान में उडा दिया. Inside the clouds, everything was suddenly black. बादलों के अंदर, सब कुछ अचानक काला हो गया था. It was impossible to see anything outside the aeroplane. हवाई जहाज के बाहर कुछ भी देखना असंभव था. The old aeroplane jumped and twisted in the air. पुराना हवाई जहाज हवा में उचल कर मुड़ गया. I looked at the compass. मैंने compass की ओर देखा. I couldn't believe my eyes. मुझे अपनी आखों पर विश्वास नहीं हो रहा था. The compass was turning round and round and round. Compass गोल-गोल घूम रहा था. It was dead. यहाँ dead हो चुका था. It would not work. यहाँ काम नहीं करेगा. The other instruments were suddenly dead, too. I tried the radio. अन्या उपकरण भी अचानक बंध हो गया. मैंने radio आजमाया. पैरस कंट्रोल? पैरस कंट्रोल? यहाँ क्या आप मुझे सुन सकते हैं? There was no answer. कोई जवाब नहीं था. The radio was dead, too. Radio भी dead हो गया था. I had no radio, no compass, and I could not see where I was. मेरे पास कोई radio नहीं था, कोई compass नहीं था, और मैं नहीं देख पा रहा था कि मैं कहा हूं? I was lost in the storm. मैं तूफान में खो गया था. Then, in the black clouds quite near me, I saw another aeroplane. तभी, मेरे बिलकुल नजदीक काले बादलों में, मैंने एक और हवाई जहाज देखा. It had no lights on its wings. इसके पंखों पर कोई रोशनी नहीं थी. But I could see it flying next to me through the storm. लेकिन मैं इसे तूफान के बीच अपने बगल में उड़ते हुए देख सकता था. I could see the pilot's face turn towards me. मैं देख सकता था कि pilot का चहरा मेरी ओर घूंग गया था. I was very glad to see another person. मुझे दूसरे व्यक्ती को देख कर बहुत खुशी हुई. He lifted one hand and waved. उसमें एक हाथ उठाया और हिलाया. Follow me, he was saying. Follow me. मेरे पीछे आओ, वह कह रहा था. मेरे पीछे आओ. He knows that I am lost, I thought. वह जानता है कि मैं खो गया हूँ, मैंने सोचा. He's trying to help me. वह मेरी मदद करने की कोशिश कर रहा है. He turned his aeroplane slowly to the north, in front of my Dakota. उसमें अपने हवाई जहाँच को धीरे धीरे मेरे Dakota के सामने उत्तर की ओर मोड दिया. So that it would be easier for me to follow him. ताकि मेरे लिए उसका पीछा करना आसान हो जाए. I was very happy to go behind the strange aeroplane like an obedient child. मैं एक आग्याकारी बच्चे की तरह उस अजीब हवाई जहाँज के पीछे जाकर बहुत खुश था. After half an hour the strange black aeroplane was still there in front of me in the clouds. आदे घंते के बाद बादलों में वहाँ अजीब काला हवाई जहाज अभी भी मेरे सामने था. Now there was only enough fuel in the old Dakota's last tank to fly for 5 or 10 minutes more. अब पुराने Dakota के आखरी टैंक में केवल 5 या 10 मिनट और उडान भरने के लिए परियाप्त इन्धन था. I was starting to feel frightened again. मुझे फिर से डर लगने लगा था. But then he started to go down and I followed through the storm. लेकिन फिर वह नीचे जाने लगा और मैं तूफान के बीच उसके पीछे पीछे चलने लगा. Suddenly I came out of the clouds and saw two long straight lines of lights in front of me. अचानक मैं बादलों से बाहर आया और मेरे सामने रोशनी की दो लंबी सीधी रेखाये देखी. It was a runway. An airport. I was safe. यहाँ एक runway था. Hawaii अड़्डा. मैं सुरक्षित था. I turned to look for my friend in the black aeroplane but the sky was empty. मैं काले हवाई जहाज में अपने दोस्त को धूडने के लिए मुडा लेकिन आस्मान खाली था. There was nothing there. वहाँ कुछ भी नहीं था. The black aeroplane was gone. काला हवाई जहाँ चला गया था. I could not see it anywhere. मैं इसे कहीं भी नहीं देख सका. I landed and was not sorry to walk away from the old Dakota near the control tower. मैं उत्रा और नियंत्रन tower के पास पुराने Dakota से दूर जाने में मुझे कोई अफसोस नहीं था. I went and asked a woman in the control center where I was and who the other pilot was. मैं गया और नियंत्रन केंद्र में एक महिला से पूछा की मैं कहा था और दूसरा पाइलेट कौन था. I wanted to say thank you. मैं धन्यवाद कहना चाहता था. She looked at me very strangely and then laughed. उसने मेरी तरफ बहुत अजीब तरह से देखा और फिर हंस पड़ी. Another aeroplane? एक और हवाई जहाज? Up there in this storm? इस तूफान में वहां उपर? No other aeroplanes were flying tonight. आज रात कोई अन्य हवाई जहाज नहीं उड रहा था. Yours was the only one I could see on the radar. केवल आपका ही हवाई जहाज था जिसे मैं राडार पर देख सका. So who helped me to arrive there safely without a compass or a radio and without any more fuel in my tanks? तो बिना compass या radio के और मेरे टैंकों में इंधन के बिना सुरक्षित रूप से वहां पहुचने में किसने मेरी मदद की? Who was the pilot on the strange black aeroplane flying in the storm without lights? तूफान में बिना रोश्णी के उड़ रहे अजीब काले हवाई जहाज का pilot कौन था? How to tell wild animals poem जंगली जानवरों को कैसे बताएं कविता? This humorous poem suggests some dangerous ways to identify or tell wild animals. यहां हास्य कविता जंगली जानवरों को पहचानने या बताने के कुछ खतरनाक तरीके सुझाती है. Read it aloud, keeping to a strong and regular rhythm इसे मजबूत और नियमित लए में रखते हुए जोर से पढ़े If ever you should go by chance To jungles in the east यदी कभी तुम्हें सैयोगवश पूर्व के जंगलों में जाना पढ़े And if there should to you advance A large and tawny beast और यदी कोई बड़ा और भूरे रंग का जानवर आपकी ओर आगे बढ़े If he rose at you as you're dying यदी आप मरते समय वह आप पर दहारता है You'll know it is the Asian line तो आपको पता चल जाएगा कि यह एशियाई शेर है यदी कभी तुम्हें सैयोगवश पूर्व के जंगलों में जाना पढ़े और यदी कोई बड़ा और भूरे रंग का जानवर आपकी ओर आगे बढ़े यदी आप मरते समय वह आप पर दहारता है तो आपको पता चल जाएगा कि यह एशियाई शेर है Or if sometime when roaming round या यदी किसी समय घुमते समय A noble wild beast greets you कोई जंगली जानवर आपका स्वागत करता है With black stripes on a yellow ground Peas mean पर काली धारियों के साथ Just notice if he eats you बस ध्यान दे कि क्या वह आपको खाता है This simple rule may help you learn The Bengal tiger to discern यह सरल नियम आपको दबंगाल टाइगर को समझने में मदद कर सकता है If strolling forth, a beast you view यदी तुम आगे बढ़ रहे हो तो तुम्हें एक जानवर दिखाई देता है Whose hide with spots is peppered जिसकी खाल दागदार है As soon as he has leapt on you जैसे ही वह तुम पर चड़ता है You'll know it is the leopard आपको पता चल जाएगा कि यह तेन दुआ है You'll do no good to row with pain तवील को दर्द से दहाडने से कोई फाइदा नहीं होगा He'll only lap and lap again वह केवल चलांग लगाएगा और फिर उछलेगा If when you're walking around your yard यदि आप अपने आंगन में घूम रही हैं तो You meet a creature there आपकी मुलाकात वहां एक प्रानी से होती है Who hugs you very, very hard जो तुम्हें बहुत जोर से गले लगाता है Be sure it is a beer यकीन मानिये वह एक भालू है If you have any doubts I guess यदि आपको कोई संदे है मुझे लगता है He'll give you just one more carous वह तुम्हें सिर्फ एक और दुलार देगा Though to distinguish beasts of prey A novice might non-plus हाला कि एक नौसिखिया के लिए शिकार के जानवरों में अंतर करना व्यर्थ हो सकता है The crocodile you always make Tell from the हाईना दस मगरमच को आप हमेशा लकडबग्गे से इस प्रकार कह सकते है हाईनास come with merry smiles लकडबगे प्रसन्न मुस्कान के साथ आते है But if they weep their crocodiles लेकिन अगर वे रोते हैं तो वे मगरमच है The true chameleon is small Asli girgit छोटा है A lizard sort of thing छिपकली जैसी कोई चीज He hasn't any ears at all उसके एक भी कान नहीं है And not a single wing और एक भी पंक नहीं है If there is nothing on the tree यदी पेड पर कुछ भी नहीं है Just the chameleon you see तो यह गिरगिट है जिसे आप देखते हैं Caroline Wells The ball poem gained Kavita A boy loses a ball एक लड़का एक गेंद खो देता है He is very upset वहां बहुत परेशान है A ball doesn't cost much Nor is it difficult to buy another ball एक गेंद की न तो अधिक कीमत होती है और नहीं दूसरी गेंद खरीदना कठिन होता है Why then is the boy so upset? फिर लड़का इतना परेशान क्यों है? Read the poem to see what the poet thinks has been lost यहां देखने के लिए कविता पढ़े की कभी क्या सोचता है की क्या खो गया है And what the boy has to learn from the experience of losing something और लड़के को कुछ खोने के अनुभव से क्या सीखना है What is the boy now who has lost his ball? अब वहां लड़का क्या है जिसकी गेंद खो गई है What, what is he to do? I saw it go क्या कुसे क्या करना है? मैंने इसे जाते देखा Merrily bouncing down the street and then खुशी से उचलते हुए सडक के नीचे और फिर Merrily over there it is in the water खुशी से वहां यह पानी में है No use to say oh there are other bowls यह कहने का कोई फाइदा नहीं कियो और भी गेंदे हैं An ultimate shaking grief fixes the boy एक अत्यंत जगजोर देने वाला दोख लड़के को स्थिर कर देता है As he stands rigid, trembling, staring down जैसे वह कठोर खड़ा है, कांप रहा है, नीचे घूर रहा है All his young days into the harbor where उसके सभी युवा दिन बंदरगाह में थे His ball went I would not intrude on him उनकी गेंद गई मैं उस पर हस्तक शेप नहीं करूंगा A dime, another ball, is worthless Now, एक पैसा, दूसरी गेंद, बेकार है अब, की sense is first responsibility उसे सबसे पहले जिम्मेदारी का एहसास होता है In a world of possessions, people will take संपत्ती की दुन्या में लोग लेंगे Balls, balls will be lost always, little boy गेंदे, गेंदे हमेशा खो जाएंगी, छोटे लड़के And no one buys a ball back Money is external और कोई भी गेंद वापस नहीं खरीदता पैसा बाहरी है He is learning, well behind his desperate eyes वह सीख रहा है, अपनी हताश आखों के पीछे The epistemology of loss, how to stand up हानी की ज्यानमी मानसा कैसे खड़ा होना है Knowing what every man must one day know वह जानना जो प्रतेक मनुष्य को एक दिन अवश्य जानना चाहिए And most know many days, how to stand up और अधिकांश लोग कई दिनों से जानते हैं की कैसे खड़ा होना है जान बेरिमन The ball poem और लड़के को कुछ खोने के अनुभव से क्या सीखना है अब वह लड़का क्या है, जिसकी गेन खो गई है, उसे क्या करना चाहिए मैंने उसे सड़क पर उचलते हुए, और फिर वहाँ पानी में उचलते हुए देखा ओ, अन्य गेन्दे भी हैं, कहने का कोई फाइदा नहीं है एक अत्यन्त कंप कंपा देने वाला दोख लड़के को जकड लेता है, क्योंकि वहाँ कठोर खड़ा होता है काम पता है, अपने सभी युवा दिनों को उस बंदरगा में देखता है, जहां उसकी गेंद गई थी मैं उस पर हस्तक शेप नहीं करूंगा, एक पैसा, दूसरी गेंद बेकार है अब उसे संपत्ती की दुन्या में पहली जिम्मेदारी का एहसास होता है लोग गेंदे लेंगे, गेंदे हमेशा खो जाएंगी, छोटे लड़के और कोई भी गेंद वापस नहीं खरीदता पैसा बाहरी है वह सीख रहा है, अपनी हताश आखों के पीछे, नुकसान की ज्यानमी मांसा कैसे खड़ा होना है, यह जानना की हर आदमी को एक दिन क्या जानना चाहिए और अधिकांश कई दिनों से जानते हैं, कैसे खड़ा होना है ठांक्स वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिन शुभो भगवान आपका भला करें